नमस्ते और मेरे YouTube चैनल में आपका स्वागत है। संसद में सरकार द्वारा उन्नत विवादास्पद कानूनी सुधारों पर वोट देने से कुछ दिन पहले दसियों हजार इजरायलियों ने शनिवार को सातवें सीधे सप्ताह के लिए देश भर में रैली की। प्रधानमंत्री Benjamin Netanyahu की दक्षिणपंथी सरकार द्वारा प्रस्तावित ओवरहाल संसद को एक साधारण बहुमत के साथ सर्वोच्च न्यायालय के फैसलों को रद्द करने और न्यायिक नियुक्ति पर राजनेताओं की शक्ति को बढ़ावा देने की अनुमति देगा। एएफपी के एक संवाददाता ने कहा कि मध्य Tel Aviv में एक भीड़ मार्च कर रही थी, जिनमें से कई इजरायली झंडे लहरा रहे थे और लोकतंत्र के नारे लगा रहे थे। स्थानीय मीडिया ने कहा कि Tel Aviv में दसियों हजार विरोध प्रदर्शन कर रहे थे, लेकिन सटीक अनुमान नहीं दिया। हमारा भविष्य खतरे में है, 24 वर्षीय कानून के छात्र अमित मेलमेड ने कहा। यदि इजरायल लोकतांत्रिक नहीं होगा तो हमारे यहाँ रहने का कोई मतलब नहीं है। प्रत्येक चीकबोन पर तिरछी गुलाबी पट्टी के साथ उसने एएफपी को बताया कि वह व्यक्तिगत रूप से डरती है क्योंकि मैं एक महिला हूं और यह सरकार कानून पारित कर सकती है जो मेरे सबसे बुनियादी अधिकारों को रोक देगा। Netanyahu और न्याय मंत्री यारिव लेविन का कहना है कि निर्वाचित प्रतिनिधियों और इजरायल की शीर्ष अदालत के बीच एक शक्ति असंतुलन को ठीक करने के लिए सुधार आवश्यक है। प्रदर्शनकारी नाटी रॉन ने कहा कि सरकार अदालतों को रद्द करके इसराइल की स्थापना के बाद से 75 वर्षों से हमारे पास मौजूद लोकतंत्र को बर्बाद करने का लक्ष्य रख रही है। उन्होंने एएफपी को बताया कि प्रस्तावित सुधार ने उनके पास नियमित आधार पर सड़कों पर उतरने के अलावा कोई विकल्प नहीं छोड़ा। ये हमारा देश है, मैं इसके लिए लड़ा, मैंने युद्धों में दोस्तों को खो दिया, वे एक तानाशाही के लिए नहीं मरे, मैं उनका एहसानमंद हूँ। राष्ट्रपति आइजैक हर्जोग, जो एक बड़े पैमाने पर औपचारिक भूमिका निभाते हैं, ने Netanyahu की सरकार से विधायी प्रक्रिया को निलंबित करने और समझौते पर पहुंचने की उम्मीद में विपक्ष के साथ बातचीत करने का आग्रह किया था, लेकिन जबकि Netanyahu और उनके गठबंधन के अन्य सदस्यों ने बात करने की इच्छा व्यक्त की है, उन्होंने कानून को रोकने से इनकार कर दिया। संसद ने सोमवार को दो नए बिलों पर मतदान शुरू करने की तैयारी की। Jerusalem में सैकड़ों लोगों ने हर्जोग के निवास के बाहर सरकार की योजना का विरोध किया, जबकि दक्षिणपंथी इजरायलियों के एक छोटे समूह ने बातचीत के लिए पास में एक रैली आयोजित की। विपक्ष के प्रमुख यायर लापिड ने Netanyahu के तटीय शहर में एक प्रदर्शन में बोलते हुए प्रस्तावित सुधार को Netanyahu के चल रहे भ्रष्टाचार के मुकदमे से जोड़ा। पुलिस ने कहा कि इससे पहले शनिवार को उत्तरी इसराइल में एक स्मारक स्थल से एक पुराने बख्तरबंद कार्मिक वाहक को चुराने के आरोप में तीन पूर्व सैनिकों और एक ट्रक चालक को गिरफ्तार किया गया था। एक अन्य प्रदर्शनकारी, कानून के छात्र अमित मेलमेड ने कहा, मुझे उम्मीद है, लेकिन साथ ही यहाँ बहुत सारे लोग हैं, लेकिन सरकार अभी भी हमारी आवाज नहीं सुनेगी। Netanyahu नवंबर में चुनावों के बाद अति दक्षिणपंथी और अति रूढ़िवादी यहूदी पार्टियों के साथ गठबंधन के प्रमुख के रूप में सत्ता में लौटे, लेकिन वे अभी भी भ्रष्टाचार के आरोपी मुकदमे में हैं। न्यायिक सुधार के आलोचकों का कहना है कि वह इसका इस्तेमाल संभावित सजा को पलटने के लिए कर सकते हैं। इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद। इस तरह की और सामग्री के लिए लाइक और सब्सक्राइब करना न भूलें।